हरिओम तत्सत। ओम नमः शिवाय। अवधूत गीता एट चैप्टर। त्वद्यात्रया व्यापकता हता ते ध्यानेन चेतः परता हता ते स्तुत्या मया वाक्परता हता ते समक्षव नित्यम त्रिविधा पराधान। तुम्हारी यात्रा से व्यापकता नष्ट हुई, तुम्हारे ध्यान से चित्त की विषयपरता नष्ट हुई, तुम्हारी स्तुति से मेरी वाणी की विषयपरता नष्ट हुई। अब मैं नित्य तीन प्रकार के अपराधों से क्षमा माँगता हूँ। कामई रहत धीरदांतो मृदु शुचि किंचनः अनिहो मितभुक् शांतः स्थिरो मच्छरणो मुनिः। जिसकी बुद्धि कामना रहित है, निष्काम है, जिसने बाह्य इंद्रियों को वश में कर लिया है, जो कोमल स्वभाव वाला है, पवित्र रहता है, थोड़े में गुजारा करता है, इच्छा रहित है, थोड़ा भजन करता है, शांत है, स्थिर बुद्धि वाला है तथा आत्मा की शरण में है, वही मुनि है। अप्रमत्तो गंभीरात्मा धृतिमान दितक्षण गुणा अमानी मानदय कल्पो मैत्रेय कारुण्यवीय कवि। जो प्रमाद से रहित, गंभीर स्वभाव वाला, धैर्य युक्त, छह विकारों को जिसने जीत लिया है, अभिमान रहित, दूसरों को मान देने वाला, मित्रता पूर्वक व्यवहार करने वाला, करुणावान, दयाशील, वही आत्मज्ञानी है। कृपालुकृत द्रोह तितिक्षु सर्वदेहिनां सत्यसारो नवद्यात्मा समय सर्वोपकारकः। जो संपूर्ण देहधारियों के प्रति कृपालु, देह द्रोह न करने वाला, सहनशील, सत्य का सार, जन्म मरण से रहित, सम तथा सबका उपकार करने वाला, वही ज्ञानी है। अवधूत लक्षणम वणे ज्ञातव्यम भगवत्मयि वेद वर्णार्थ तत्वज्ञै वेद वेदांत वादी भी। अवधूत जीवन मुक्त ज्ञानी, ये लक्षण सभी वर्ण वालों को, भक्तों को, वेद वर्ण के तत्वज्ञ पंडितों को, वेद वेदांत के ज्ञाता को जानना चाहिए। आशा पाश विनिर्मुक्त आदिमध्यांत निर्मलः आनंदे वर्तते नित्यम कारम तस्य लक्षणम। अवधूत शब्द चार अक्षरों से मिलकर बना है। अ प्लस व प्लस धू प्लस त। इसमें दत्तात्रेय जी आकार का लक्षण बताते हुए कहते हैं कि जो आशा रूपी पाश से मुक्त है, आदि मध्य और अंत से निर्मल है, आनंद में ही नित्य मग्न रहता है, ये तीनों आकार की अवधूत के लक्षण हैं। वासना वर्जिता येन वक्तव्यम च निरामयम वर्तमानेषु वर्तित वकारम तस्य लक्षणम। इसमें अ व धू त शब्द में व अक्षर का लक्षण बताते हुए दत्तात्रेय जी कहते हैं कि वासना का जिसने त्याग कर दिया है और वक्तव्य जिसका राग रहित है, जो वर्तमान में ही रहता है, वह वकार ही अवधूत के लक्षण हैं। धूलि धूसर गात्राणि धूत चित्तो निरामया धारणा ध्यान निर्मुक्तो धूकार तस्य लक्षणम। दत्तात्रेय जी इसमें अ व धू त शब्द में धू अक्षर का लक्षण बताते हुए कहते हैं कि धूलि दूसर जिसके अंग हैं, धूत चित्त पापों से धोया गया चित्त जिसका है, रोग रहित है, धारणा ध्यान से जो मुक्त हो गया है, ये तीन धूकार ही अवधूत के लक्षण हैं। तत्व चिंता धृता येन चिंता चेष्टा विवर्जिता तमो अहंकार निर्मुक्तः अकारस्तस्य लक्षणम। इस धातु से बद्ध शरीर के चिंताक्रांत होने से मन भी नष्ट हो जाता है तथा मन के नष्ट होने से धातु भी नष्ट हो जाती है। इसीलिए सभी प्रकार से चित्त की रक्षा करनी चाहिए, क्योंकि स्वस्थ चित्त में ही बुद्धि उत्पन्न होती है। दत्तात्रेय जी इसमें अ व ध त शब्द में तकार का अर्थ बताते हैं कि जिसने तत्व चिंता को ही धारण किया है, जो चिंता और चेष्टा से रहित है, तम रूपी अहंकार से जो रहित है, ये तीनों तकार अवधूत के लक्षण है। दत्तात्रेय अवधूतेन निर्मितानंद रूपिणा ये पठन्ति च शृण्वन्ति तेषां नैव पुनर्भवा। आनंद मूर्ति दत्तात्रेय जी अवधूत ने इसका निर्माण किया है। जो इसको पढ़ते हैं और सुनते हैं उनका पुनर्जन्म कभी नहीं होता। इति अष्टमो अध्यायः। आठवां अध्याय समाप्त। इति अवधूत गीता समाप्तः। हरि ओम तत्सत।